हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज जो वो थर्टीन नवंबर है 2022 और डे है आज संडे। तो मैं जो वो एक ट्रिक जो वो आ, कहीं पे जो वो देख रहा था तो मैंने सोचा आपको भी आ, आपके साथ भी डिस्कस करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग जो वो ट्रिक है और काफ़ी मज़ेदार है। आ, जैसे कि यहाँ पे लिखा है ट्रिक मैथ्स मैजिक, तो मैथ्स का जो वो एक मैजिक जो वो हम लोग देखने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जैसे आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और वहाँ पे जो वो अगर आपको कैलकुलेशन जो वो फास्ट करनी है तो जो वो वैदिक मैथ्स में जो भी ट्रिक जो वो दिए गए हैं वो जो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए पिछले पार्ट में भी हमने जो वो आ, कुछ ट्रिक्स के बारे में जो वो बात की थी। आ, लेकिन हम लोग जो वो डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या ये ट्रिक सच में ट्रिक है, मतलब कि आ, अगर मान लो जैसे मैं मुझे जो वो मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैं मल्टीप्लाई करूँगा thirty one multiply by forty five, ठीक है। तो ट्रिक जो वो मैं खुद का भी ट्रिक बना सकता हूँ कि ऐसे करना है, ऐसे करना है, प्लस करना है, जो भी करना है, प्लस मल्टीप्लाई जो भी करना है। लेकिन क्या है ट्रिक जो वो जो भी हमारा जनरल जो भी मेथड है कि हम फाइव से करेंगे, फिर फोर से करेंगे, फिर प्लस करेंगे, ठीक है, वो तो आपको सभी को पता है। लेकिन वो जो ट्रिक जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे वो जो वो इस मेथड से फास्ट होना चाहिए, तभी तो वो ट्रिक है। तो कुछ ऐसे ट्रिक जो वो बताए जाते हैं जैसे कि और उसमें क्या होता है कि आपकी जो जनरल कैलकुलेशन होती है उससे जो वो वो जो काफ़ी टाइम लगाते हैं। इसकी इसलिए जो वो उन ट्रिक ट्रिक्स को जो वो याद करना जो वो मतलब कि वो जो वो खुद ही बनाए जाते हैं किसी के द्वारा, तो वो जो वो ट्रिक नहीं होते हैं, ठीक है, उनको ट्रिक नहीं कहा जा सकता। तो आज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग जो कि एक ट्रिक है, आप देखिए दो सेकंड में जो वो आंसर निकलेगा और कैलकुलेशन टाइप करेंगे तब भी जो वो मतलब कि जैसे कैलकुलेटर जो वो आंसर देता है जल्दी में, वैसे ही जो वो इस ट्रिक में जो वो आंसर देंगे। बस कुछ जो वो यहाँ पे पर्टिकुलर कुछ स्पेशल नंबर लेना पड़ेंगे हमें, जैसे कि जैसे कि फर्स्ट ट्रिक जो वो डिस्कस करते हैं आ, कि जैसे हमने जो वो मल्टीप्लाई वाला देखते हैं पहले, फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग है डेसिमल वाला भी, जो कि आपने जो वो शायद पहले कभी आ, ना देखा हो ना सुना हो, डेसिमल वाला भी है, ठीक है। <clears throat> आ, जैसे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ जिसका टू डिजिट वाला नंबर देखते हैं पहले, जैसे मैंने लिया ट्वेंटी वन, ठीक है, जैसे मैंने ले लिया इसको मल्टीप्लाई करना है थर्टी वन से मान लो, ठीक है। तो इनमें खास बात यह है कि इसका यूनिट प्लेस या वंस प्लेस जो वो वन है, तो ये जो वो स्पेशल नंबर लेना पड़ेंगे इस ट्रिक के लिए जिनका यूनिट प्लेस वन हो, ठीक है। तो चलिए करते हैं मल्टीप्लाई जरा इसको। तो मैंने लिखा यहाँ पे twenty one multiply by thirty one, ठीक है। अब मैं इसका आंसर जो वो जल्दी से लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। देखिए तो मैं सबसे पहले यहाँ पे वन लिख लिया और यहाँ पे फाइव लिख लिया, यहाँ पे सिक्स लिख लिया। अब मैंने जो वो यहाँ पे कोई कैलकुलेशन मेरे मन में थी, कैलकुलेशन मेरे दिमाग ने की, लेकिन मैंने जो वो कंटिन्यू नंबर लिखा, मैं कोई बीच में रुका नहीं, ठीक है। मतलब कि आंसर जो वो मैंने एकदम से लिख लिया। आप चाहो तो इसको चेक कर सकते हैं, चेक करिए जरा, वन से करेंगे पहले तो ट्वेंटी वन आएगा। ये जनरल मेथड है जैसे कि आप स्कूलों में पढ़ा होगा।
और यहाँ पे थ्री वन जा थ्री थ्री टू जा सिक्स हो गया और यहाँ पे हो गया वन फाइव एंड सिक्स। देखिए बिल्कुल सही है हमारा आंसर। तो मैंने जो वो यहाँ पे बिना कैलकुलेशन किए, इस कैलकुलेशन से फास्ट है तो इसलिए ये ट्रिक है, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ कि क्या जो ये ट्रिक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी मज़ेदार है। और एक चीज़ के बाद जो मैं मैं आपको बताने वाला हूँ वो जो वो इससे भी ज़्यादा जो वो मज़ेदार है। देखिए कैसे, सबसे पहले आपको क्या करना होता है, जैसे आ, इसको वन को वन के साथ मल्टीप्लाई करना है, ones place ones place unit place को आपस में मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि ये तो वन ही रहेगा, क्योंकि ट्रिक ही वन डिजिट वाला है, सॉरी वन जिसके यूनिट प्लेस पे हो वही ट्रिक है, ठीक है। तो वन मल्टीप्लाई वन तो यहाँ पे तो वन ही होगा, ठीक है, तो फिक्स है पहले से ही। अब आपने क्या करना है, ये जो टेंस वाले प्लेस है टू और थ्री, इन दोनों को प्लस करना है एक बार, तो प्लस किया तो देखिए फाइव आ गया, थ्री और टू फाइव। फिर इनको मल्टीप्लाई करना है, थ्री और two six, sorry three multiply two six, तो सिक्स टू फाइव। जैसे एग्जांपल के लिए एक नया नंबर लेते हैं, thirty one multiply forty one, बिल्कुल सिंपल वन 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 हो गया, मल्टीप्लाई करना है, फोर और थ्री हो गया सेवन एंड फोर थ्री हो गया ट्वेल्व, आंसर आ गया ट्वेल्व सेवेंटी वन। लेकिन आपको जब देखिए एक दो ही नंबर बताए जाते हैं, हम इससे आगे भी चलेंगे जब वहाँ पे एक्सेप्शन होगी, ठीक है। अब मैं बताऊंगा कि आप एक्सेप्शन कहाँ पे होगी, जब आप जो वो इन दोनों को प्लस करने पर नौ से ज़्यादा नंबर आ जाए, फिर तो आपको कैरी जो वो आगे फॉरवर्ड करना पड़ेगी, जैसे कि आप करते हैं, ठीक है। बस वही नंबर देखने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे ट्रिक होते हैं वो जो वो ऐसे शॉर्ट वीडियो में बता देते हैं, लेकिन डिटेल में नहीं बताते। फिर जो आपको प्रॉब्लम कहाँ पे वहाँ पे आती है जब आपके पास कोई नंबर ऐसा आ जाए, जैसे एटी वन हो गया, जैसे फोर फोर्टी वन हो गया। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पे तो ठीक है वन वन चा वन हो गया, ठीक है, और लास्ट वाला नंबर भी ठीक है, सॉरी लास्ट वाला नंबर नहीं ठीक है। देखिए अब आपने क्या करना था, इन दोनों को प्लस करना था, तो एट और फोर हो गया ट्वेल्व, ठीक है, नौ दस ग्यारह बारह, तो यहाँ पे बारह लिखा, और एट फोर जो होता है थर्टी टू, तो ये तो इतना बड़ा नंबर आ गया, जबकि इतना बड़ा नंबर नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी एक्सेप्शन है, बस इसको समझना है कि ट्रिक जो वो इसमें काम कर रहा है, ऐसा नहीं है। तो आपने क्या करना था, एटी वन मल्टीप्लाई फोर्टी वन, बिल्कुल सिंपल है, वन वन जो वन नहीं होता है, ठीक है। अब आपने इन दोनों को प्लस किया तो ट्वेल्व आया, अब ट्वेल्व मत लिखिए, टू लिखिए, एक जो वो आगे इस थर्टी टू में प्लस करिए फिर, ठीक है, जैसे आप प्लस करते हैं वैसे बिल्कुल सिंपल। तो आपने क्या करना था यहाँ पे, आ, ये जो ट्वेल्व है इसका टू लिख लिया, ये अब मल्टीप्लाई करके तो यहाँ पे आ रहा है एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू में वो पिछले वाला अगर वन बचा है तो वन प्लस थ्री टू बचा होगा तो टू करेंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से टू नहीं बचेगा, ठीक है, टू डिजिट वाला नंबर है, और जब जब आप प्लस करेंगे दो नंबरों को तो नाइन और मैक्सिमम नंबर बड़ा से बड़ा एक डिजिट वाला नाइन हो सकता है, नाइन और नाइन कितना होता है एटीन, तो thirty two and thirty three, ठीक है। तो ये जो हमारा आंसर होगा, ठीक है। आप चाहो तो कैलकुलेटर करके कैलकुलेट करके मैं कैलकुलेटर पर बता सकता हूँ। देखिए eighty one multiply forty one thirty three twenty one आ जाएगा, एटी वन फोर्टी वन, देखिए एटी वन फोर्टी वन कैलकुलेटर कहाँ गया, एटी वन मल्टीप्लाई बाई क्या था, फोर्टी वन था या थर्टी वन था, मैं भूल गया शायद, फोर्टी वन था शायद। देखिए thirty one and sorry thirty thirty three twenty one आ रहा है, बिल्कुल सही है हमारा ट्रिक। ये तो चलिए अब बात होगी टू डिजिट वाले नंबर को मल्टीप्लाई करने की। एक तो ये ट्रिक था हमारा आज का। सेकंड ट्रिक देखिए जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि डेसिमल वाले नंबर पे जो वो आप अप्लाई करेंगे। इसमें जब आपको आ, क्या करना है कि डेसिमल वाले बहुत सारे नंबर लेते हैं, लेकिन एक स्पेशल सीरीज में देखिए कैसे, जैसे मैंने लिखा two zero sorry zero point three, मैंने लिखा जीरो पॉइंट अब थ्री जो वो टू टाइम्स आ गया, ठीक है। और मैंने लिखा यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, या एक और बार लिख लिया मैंने जीरो पॉइंट सॉरी यहाँ पे तीन बार होगा ना, कंटिन्यू चल रहा है, तीन पैटर्न चल रहा है, तो आगे होगा zero point three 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 and four times three, ठीक है। अब आप देखते होंगे कि सबसे छोटा नंबर है, फिर बड़ा नंबर है, फिर बड़ा नंबर है, ठीक है। प्लस करती बार कुछ नहीं होता है कि छोटा बड़ा पहले लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पहले या बाद में लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। आ, अब आपने जब प्लस करना है तो आप जो वो कैसे कर, कैसे करते हैं, जनरल मेथड तो यही है कि आप जो वो डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखेंगे। जैसे मैं लिखूंगा अगला number zero point three three, ठीक है। अब पिछले वाले नंबर के ऊपर कुछ नहीं होगा तो जीरो लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट नंबर लिखना है तो आ, मैं लिखूंगा zero point three three three, ठीक है। नेक्स्ट नंबर लिखूंगा तो zero point three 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 three, ठीक है। जब आप प्लस करेंगे तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे सिक्स आएगा, यहाँ पे जो वो नाइन आ जाएगा और यहाँ पे जो वो ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। और डेसिमल जो वो यहाँ पे लगेगा, फिर कहाँ पे लगेगा, वन और टू के बीच में, ठीक है। लेकिन ये जो कैलकुलेशन है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है। अब इसके लिए ट्रिक क्या देखिए, अब मैं इसका आंसर जो वो डायरेक्ट लिखने वाला हूँ। जैसे इसी को ले लेते हैं, जीरो पॉइंट थ्री लिया मैंने, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री एक लिया मैंने, सॉरी वही नंबर है सेम ही, zero point three three plus zero point three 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 and zero point four times three F, ठीक है, बड़ा नंबर है। आपको जो वो कंपैरिजन पता होना चाहिए कि डेसिमल वाले नंबर का कंपैरिजन जो वो कैसे करते हैं, वो आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा। तो आपने क्या करना है, सिंपली आपने जो वो यहाँ पर <clears throat> देखिए यहाँ पे वन टाइम से वन लिखिए, टू टाइम्स थ्री है टू लिखिए, थ्री टाइम्स थ्री है थ्री लिखिए, लेकिन जीरो के बाद है, छोटा नंबर है, ठीक है, वन से छोटा है, आ, लेकिन जीरो से बड़ा है, ठीक है, तो यहाँ पे फोर लिख लिया। आपने क्या करना है, इस वन को थ्री से करना है, टू को थ्री से करना है, थ्री को थ्री से करना है, फोर को थ्री से करना है, बस मल्टीप्लाई करना है। लेकिन आपने वंस प्लेस मतलब कि लेफ्ट से राइट की तरफ लिखना है, ठीक है, वंस प्लेस लेकर के फिर टेंथ प्लेस, तो थ्री वन जा हो गया थ्री, थ्री टू जा हो गया, अब थ्री से करना है, अब दो बार नहीं करना है, एक ही थ्री है मान लो पर, तो थ्री टू जा हो गया सिक्स, यहाँ पे थ्री थ्री जा हो गया नाइन, ठीक है, और यहाँ पे थ्री फोर जा हो गया ट्वेल्व, ठीक है। अब बात यह है कि डेसिमल कहाँ पे लगाएं, ये है इंपॉर्टेंट बात। डेसिमल आप वहाँ पे लगाएंगे जो आपका लास्ट डिजिट है, जैसे लास्ट डिजिट था हमारे पास ए वाला, तो zero point three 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 A था, तो यहाँ पे फोर डिजिट के बाद है तो आप फोर डिजिट के बाद लगाएंगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे डेसिमल लगेगा, ठीक है। तो ये बन गया one point two nine six three. जैसे कि आपको बताया कि इन डेसिमल के बाद वाले जो डिजिट होते हैं उनको जब वो हम लोग अकेले अकेले रीड करते हैं, जैसे टू नाइन सिक्स थ्री ऐसे, ठीक है। यहाँ पे अगर टू ट्वेंटी वन है मान लो, तो इसको तो ट्वेंटी वन नहीं बोलेंगे, टू वन नहीं बोलेंगे, लेकिन अगले वाले जो हैं उनको जब हम लोग ऐसे टू नाइन सिक्स थ्री ऐसे जो वो रीड करते हैं, ये आपको पता होगा। एक और देखिए क्वेश्चन तभी जो वो अच्छे समझाएगा, zero point four plus zero point four four plus zero point four four four, ठीक है, तीन ही लेते हैं। आपने क्या करना है सिंपली इस फोर को पहले वन से, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, ठीक है, आप चाहो तो जितने मर्जी नंबर ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप चाहो तो पाँच बार ले लो, चलिए एक और ले लेते हैं, zero point four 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 four, ठीक है, वही ले लिया, एक और ले लेते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम, चलिए इतना ही करते हैं, ठीक है, नहीं तो फिर लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। फोर वन जा फोर, ठीक है, यहाँ पे हो गया फोर टू जा एट, तो यहाँ पे एट लिखा, यहाँ पे हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब यहाँ पे फिर से जो हम चेक करेंगे कि एक्सेप्शन तो नहीं है। आ, तो देखिए एक्सेप्शन तो होगी ही, क्योंकि यहाँ पे जो वो आ, ये जो वो लास्ट हमारा जो वो मैक्सिमम जो भी जैसे थाउजेंड तक जा रहा है या टेन थाउजेंड तक जा रहा है, वो तो लास्ट वाला तो चलेगा। जैसे फोर फोर जा सिक्सटीन, अगर यहाँ पे ही जो वो दो डिजिट आते हैं तब तो ठीक है लास्ट तक, ठीक है, लेकिन बीच में अगर दो डिजिट आ गए तो जो आपको कैरी छोड़ना पड़ेगी आगे। जैसे फोर थ्री या ट्वेल्व है तो यहाँ पे टू लिखिए, एक को याद रखिए, ठीक है, फोर फोर जा सिक्सटीन और एक सेवनटीन, तो ये जो इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन आप डेसिमल लगाना ना भूलें, ठीक है। तो यहाँ पे फोर डिजिट के बाद है मैक्सिमम, तो यहाँ पे जो वो वन टू थ्री फोर यहाँ पे लगा seventeen, sorry one point seven two eight four, ठीक है। देखिए आपको जो वो कई सारे आपने ट्रिक देखे होंगे, आ, लेकिन ये एक्सेप्शन छोटी सी होती है, जब आप दो डिजिट वाले नंबर आते हैं तो ये जो वो कोई नहीं बताता है, फिर आप फिर से जो वो कन्फ्यूज हो जाते हैं और ट्रिक को भूल जाते हैं, ठीक है। तो आप जो वो यहाँ पे कोई सारे क्वेश्चन जो वो इससे रिलेटेड कर सकते हैं। एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग कैलकुलेटर पर। आप जो वो अपने मोबाइल को थोड़ा सा घुमा करके देख सकते हैं। आ, तो मैंने किया था अभी, आ, मैं फाइव वाला लेता हूँ अब, आ, तो point five plus point five five, ठीक है, और प्लस पॉइंट फाइव फाइव, एक और करते हैं, प्लस सॉरी यहाँ पे थ्री टाइम्स होना था तो एक और फाइव लिखा मैंने, प्लस जीरो पॉइंट एक दो तीन चार बार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपने जो सबसे पहले क्या करना था, यहाँ पे फाइव को वन से करना था, जैसे कि आप वंस प्लेस पे देख रहे हैं कि फाइव, एक मिनट, जैसे कि फाइव जो वो वंस प्लेस पे है, ठीक है, यहाँ पे फाइव तो वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, तो फाइव वन जा फाइव लास्ट पे आपको दिख रहा है, और फाइव टू जा टेन हुआ, टेन की जीरो लगाई, एक आगे फॉरवर्ड कर दिया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हुआ, एक सिक्सटीन हुआ, सिक्स लिखा यहाँ पे, ठीक है, एक फिर से आगे चला गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी हुआ, फिर एक जुड़ गया इसमें ट्वेंटी वन हो गया, लास्ट वाले फोर डिजिट तो यहाँ पे टू पॉइंट वन सिक्स, तो यही जो हमारा ट्रिक था। आ, तो इसी के साथ जो वो वीडियो का एंड करते हैं। आप बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ जो शेयर करते रहें और लाइक करें। Thank you and have a nice day.